बड़ी खबर आपको बता दें, Satara के कराड़ पहुंचे हैं Sharad Pawar. Satara में आज एक रैली को संबोधित करेंगे Sharad Pawar. वाई बी चौहान के समाधि स्थल पर पहुंचे हैं। Maharashtra की सियासत में एक के बाद एक नए घटनाक्रम देखने को मिल रहे हैं। भतीजे Ajit Pawar के दल बदलने के बाद अब यहां पर पूरी तरह से सियासत जो है Sharad Pawar के ऊपर निर्भर है कि वो आगे किस तरह से कदम उठाते हैं। अब देखिए Satara पहुंचे हुए Sharad Pawar अपने तमाम समर्थकों के साथ और समाधि स्थल पर पहुंचे हैं। अब यहां से Maharashtra की सियासत को Sharad Pawar क्या मैसेज देंगे? जो तोड़फोड़ हुई है, जो दो हिस्सों में ncp बट गई है, क्या Sharad Pawar उसे जोड़ने में कामयाब होंगे? क्योंकि Ajit Pawar शिंदे कैबिनेट में शामिल हो चुके हैं, Maharashtra के उप मुख्यमंत्री बन चुके हैं। दावा वो कर रहे हैं कि मेरे साथ तीस से ज्यादा विधायकों का समर्थन है। दूसरी तरफ Sharad Pawar कह रहे हैं कि मैं अभी हारा नहीं हूं, अभी मैं थका नहीं हूं, इस लड़ाई को लड़ने को तैयार हूं और जनता के दरबार में जाऊंगा, जनता तक मैसेज पहुंचाऊंगा। देखना यह है कि अब इस सियासत में क्या नए मोड़, नए घटनाक्रम देखने को मिलेंगे, क्योंकि जिस तरह से तस्वीरें आप देख रहे हैं, जनता के दरबार में Sharad Pawar पहुंच गए हैं। Satara से ये सीधे तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। Satara के कराट में ये देखिए Sharad Pawar वहां पर पहुंचे हुए हैं, तमाम और भी नेता उनके साथ मौजूद हैं। लेकिन बड़ा सवाल कि नंबर गेम में Sharad Pawar कहां पर हैं। Ajit Pawar ये दावा कर रहे हैं कि उनके पास चालीस से ज्यादा, तीस से ज्यादा विधायकों का समर्थन है। जिसके पास नंबर गेम होगी ncp उसी को मिलेगी। लेकिन चेहरे पे मुस्कुराहट, ये अपने आप में तस्वीर आज काफी अहम मानी जा रही है। देखिए चेहरे पे मुस्कुराहट है, Satara के कराट में Sharad Pawar पहुंचे हैं। अब Maharashtra की सियासत में एक बार पहले भी इसी तरह का घटनाक्रम हुआ था जब devendra fadnavis के साथ Ajit Pawar ने सुबह सुबह शपथ ले ली थी, लेकिन उसके बाद Sharad Pawar हरकत में आए थे और ncp को टूटने से बचा लिया था। इस बार जब दूसरा झटका भतीजे ने दिया है, Ajit Pawar ने दिया है, इस बार Sharad Pawar का अगला कदम क्या होगा?